इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं रेड सॉस चीज़ी पास्ता। वैसे तो pasta सभी का फेवरेट होता है, पर इस रेसिपी से अगर आप pasta बनाएँगे तो आप इसे दोबारा ज़रूर बनाएँगे। इसे आप 10 से 15 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं pasta बनाना। pasta बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम pasta लिया है। सबसे पहले इसको हम 400 ग्राम पानी में बॉईल करेंगे। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। सबसे पहले पैन में हम डालेंगे 400 ग्राम पानी। जितना हमने pasta लिया है उसका डबल हमें पानी डालना है। पानी में बॉईल आने देंगे, उसके बाद हमें इसमें pasta ऐड करना है। पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। अब हम इसमें मिलाएंगे pasta. इसी के साथ मैं इसमें डालूंगी आधा चम्मच नमक और साथ में एक चम्मच तेल। ऑयल आप कोई सा भी यूज कर सकते हैं। ऑयल डालने से pasta चिपकता नहीं है। अब हम इसको लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए उबलने देंगे। जब तक ये pasta बॉईल हो रहा है, हम रेड सॉस की तैयारी कर लेते हैं। रेड सॉस बनाने के लिए मैंने ये दो टमाटर लिए हैं मीडियम साइज के। इसको सबसे पहले हम गैस पे भुनेंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ। टमाटर को भुनने के लिए मैंने टमाटर में फॉक को इस तरह से डाल दिया है। अब हम इसको इस तरह से चारों तरफ से घुमाते हुए इसको भुनेंगे। ये देखिए, इसने छिलका छोड़ना चालू कर दिया है। बस इसको हमें इसी स्टेज तक भुनना है। इसी तरह से हम दूसरा टमाटर भी भुनेंगे। ये दोनों टमाटर को मैंने भुन लिया है। अब हम इसका छिलका उतारेंगे। भुनने से इसका छिलका बहुत ही आसानी से उतर जाता है और जब pasta बनता है तो उसमें बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है। ये देखिए, ये दोनों टमाटर का मैंने छिलका उतार दिया है। अब हम इसको मिक्सी में चलाकर इसकी प्यूरी तैयार करेंगे। ये टमाटर की प्यूरी बनके तैयार हो गई है और pasta भी हमारा बॉईल हो गया है। अब हम इसमें ठंडा पानी डालकर इसको छान लेंगे। pasta को किस तरह से छानना है इसका प्रोसेस आपको हमारे चैनल पर अवेलेबल व्हाइट सॉस पास्ता की रेसिपी में मिल जाएगा। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब हम रेड सॉस बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में हम डालेंगे एक टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें सबसे पहले डालेंगे लहसुन। ये मैंने आठ से दस कली लहसुन की ली है और इसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है।
इसको हम थोड़ा सा चलाते हुए भुनेंगे। इसको हमें थोड़ा सा ही भुनना है, इसे हम गोल्डन नहीं करेंगे। ये थोड़ा थोड़ा भुन गया है, इसमें लहसुन की महक आने लग गई है। अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। इसको भी हम थोड़ा सा भुनेंगे। प्याज भी हमारा थोड़ा थोड़ा भुन गया है। अब मैं इसमें डालूँगी नमक। नमक हम पहले भी डाल चुके हैं, इसलिए हम थोड़ा सा देखकर ही डालेंगे। हल्दी वन फोर टीस्पून, स्वादानुसार लाल मिर्ची। इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसमें डालेंगे टमाटर की जो हमने प्यूरी बनाई थी वो। टमाटर को भी हम इसके साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए भुनने देंगे। ये टमाटर भी अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसमें मिलाऊँगी हाफ टी स्पून ऑरिगेनो। ऑरिगेनो डालने से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ में मैं मिलाऊँगी दो टीस्पून टमाटो केचप। इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। ये सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें मिलाएँगे pasta और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये pasta अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें मिलाएँगे दो टीस्पून चीज़। ये मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है, आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि चीज़ मेल्ट हो जाए। इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको बॉल में निकाल लेंगे। ये pasta बनके तैयार हो गया है। इसको मैंने बॉल में निकाल लिया है। ये देखिए ये कितना चीज़ी बना है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। तो चलिए अब मिलते हैं ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। Thank you.